नमस्ते विद्या दिमित्रों, मिठीवा विद्या लएकि ऑनलाइन लर्निंग क्लास में आपका स्वागा थे हम इस चेप्टर की सरुवात करें उससे पहले अगर आप हमारी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए इसके बाज़ों में दिये गए बेल आइकन पे क्लिक करने के साथ औल नॉटिफिकेशन को आने वबल कर दीजिए जिससे हमारी चैनल पे आने वाले सबी वीडियो आपको आसान इसे में सके आज हम कक्सा पांच विसेपरियावरन जिसमें चैप्टर नबर दस दीन रात और रुतुए उस चैप्टर की सरुवात करेंगे इस चैप्टर के दोरान हम दीन रात कैसे होते हैं रुतुए कैसे बदलती हैं और दीन रात होने से और रुतुए बदलने से हमारे जीवन पे क्या प्रभाव होता है उसकी बारे में जानकरी प्राप्त करेंगी सरुवात करते हैं विद्याती मित्रों हम प्रति दिन सुर्य को उद्य और अस्त होते देखते हैं परंतु सुर्य दोई और सुर्यास्त का समय प्रति दिन समान नहीं होता हमने जून महिने में मेरा उलोकन एक, सितंबर महिने में मेरा उलोकन दो और दिसंबर महिने में मेरा उलोकन तीन में विभी नौट तयार किये हैं इस विवराण के आदार पर वेशबुसा, साखसबजी और व्यंजन की भी नौट तयार की है इस not के आधार पर नीचे वीवरन भरी है हम इस वीवरन जो नीचे लिखा गया है उपर का गया उससाब से ऐसा एक वीवरन बनाया गया है जिसमें तीन अलग-अलग महिने लिए गई जून महिना यानि की गर्मी की मौसम, सितंबर महिना यानि की ठंडी की स्वारी बरसाथ की और दिसंबर महिनाई यानि की ठंडी, ये तीन महीने में, तीन महीने में, तीन अलग अलग रुटुएं हमें देखने के लिए मिलती है, उसी रुटुओं के हिसाब से सुर्यद़ई और सुर्यास्तक। विस समय में भी आपने परिवर्तन होता देखा ही ह महिने म wedge when love why वहता है यानी की नम्बा होता है और रात मॉला छोटी थी से होगा दिन और सुब्साइब होगा तो आपका रात मुलारत होगा दिन्स तर्छारी का सभ GO Balance ताम साथ बजे तक आपको अंत्यरह होता हुआ देगा यानि की सुर्यादई और सुर्यास्त का समय थोड़ा बहुत ही आगे पिछे रहेगा वर्नस समान ही रहेगा और जब की मेरा अलोकन नमर तीन जिसमें दिसंबर महिने का अलोकन करने के लिए कहा गया है इसलिए दिसंब लबी हो जाता है यानि कि इसमें दीन का समय बहुत कम होता है और रात्री लंबी होती है यहीं वीवरण यहां पे तीन अवलोकन में लिखने के लिए भी बुला गया है वीवरण नमर एक है कि सुर्योदई और सुर्यास्त का समय नौट कीजिए इसमें आप जिस भी दिनांग का सुर्योदई और सुर्यास्त लिखते है वह दिनांग के हिसाब से सुर्योदई और सुर्यास्त लिखना है मेरा अवलोकन वरण एक में आपको जुन महिने का लिखना है मेरा अवलोकन दो में आपको सितंबर महिना यानि की बरसात की मौसम का लिखना है और मेरा अवलोकन तीन में आपको दिसंबर याने की थंडी की मौसम का उलोकन करना है इस तीनों सम का उलोकन अगर आप लिखोगे तो अगर आप देखोगे तो सुर्योदै कब सबसे पहले हुआ सुरियोदय सबसे पहले किस दिन हुआ होगा जुन महिने की किसी भी दिनांक ज़े दिनांक आप लोगें लेकिन सुरियोदय सबसे पहले किस दिन होगा मेरा उलोकन एक याने की जुन में जो दिनांक आपने लिखी होगी जुन महिने में सबसे जल्दी सुरियोदय हो जाता हो सबसे देड से सुर्यास तक अब होगा वो भी हमारा मेरा अलोकर नमबर एक यानि की जुन महिने में ही होगा उसमें गर्मी की मौसम रहती है और गर्मी की मौसम में दिन लंबा होता है और रात छोटी होती है वैसा क्यूं होता है उसके विज़वा चर्चा हम आगे की सबसे सुर्योधई का समय आपको 6 और 7 के बीच में होता हुआ दिखा देगा यानि की दिन चल्दी उग जाता है और सुर्यास तका समय साथ बजे से साड़े साथ या आठ बजे के यानि की साथ आठ के बीच में रहेगा जबकि मेरा अलोकर नमबर 2 दो में जो सितंबर महिन वैसे इस सुर्यास्थ्त का समई भी साथ याँ आथ से भीच काही रहेगा या साथ बजे काही होता है ज्यादा-तर. फिर जो तीमेरा उलोकन नमबर 3 है उसमें दिसंबर महिना यानि दिसंबर महिने में जो सुर्योदई का समय है वो थोड़ा लेड से होता है यानि कि 7-8 के बीच, साठेजा, आइसा होगा, जबकि सुर्यास्त का समय 6 या साथ के बीच में हो जाता है, 6 वजय या पौने 6 वजय भी यानि कि 5 और 6 के बीच में भी हो सकता है इसमर कि अगर आप जो भी तारीख लो वो सिझाव से, विवरण नमबर दो जिसमें साम सुर्यस्त का समय और दुसरे दिन सुबस सुर्योदय का समय यानि कि इसमें दिन कौन से दिन लंबा होता है उसकी बारे में चर्चा होती है और यहां पे रात की चर्चा हो रहे हैं कि रात कहां पे लंबी होती है यानि की अगर अवलोकन एक हिसाब से यानि की जून महिने में अगर आप देखोगे तो सुरियास्थ का समय सात बजे य़ा आट बजे होगा और जबकि दूसरे दिन सुबस सुर्य दई का समय पांच या छे या पांच छे के बिच में ही रहता है छे या साथ के बिच में रहेगा फिर सुर्यास्त का समय सितंबर महिने में हमारा रहेगा साथ या आठ के बिच में जबकि दुसरे दिन सुबस दिन उगने का समय होगा 6 या 7 के बिच में और तीसरा जो दिसंबर मैना है उसमें सुरियास्त का समय रहेगा 5 या 6 के बिच में रात का समय यानि की और दुसरे दिन सुबस सुरियास्त का समय हमारा रहेगा 7 या 8 के बिच में यानि की रात लंबी ह आगे हम देखते हैं विद्याधी मित्रों सुरियाद की तरह हम चंद्रमा के प्रती दिन नहीं देख सकते चंद्रमा कभी छोटा बड़ा या अधरस्य हो जाता है पहले मेरा उलोकन एक दो और तीन के आधार पर कुष्णप्रक्स में चंद्रोदाई का समय नौट किया गया और इस नौट के आधार पर नीचे विवरान के नौट तयार किजे यानि कि इसमें चंद्रोदाई यानि कि चंद्र का उगने का समय और चंद्र का चंद्र के रहने का समय वो हमें लिखना है यानि कि चंद्रदाई का समय हर एक समय पर अलग अलग होता हर एक दिन अगर दिने का भी अलग रूप हुआ इसमें जो कृष्णा पक्स बोला गया है उस कृष्णा पक्स के आधार पे तो चंद्रा धीरे-धीरे कमी होता जाता है और लास्ट यानि कि अमावस्या के दिन चंद्रा दिखता ही नहीं है यानि कि पूरा अंदेरा होता है उसी इतार आधार होता है तो के अप्रील मज़ूल कि के ऐसे महीनों में हमारा दिन लंबा होता है और उस समय होती है गर्मी के समय में हम और साथ में काठ मतले कप्ड़े पहनना पसंद्द ऑन does INFail क्योंकि उस समय ब्लoshima कर्मी यह इस लिदिया काठ पह्नना पसंद्रा जब्ष्ण समय होता है तब हम कैसे कपड़े नहीं पहनते हैं, जब दीन बड़ा होता है तब हम मोटे कपड़े यानि कि ज़ाड़े कपड़े हो, या फिर हम स्वेटर है, मफलर है, ऐसे कपड़े नहीं पहनना पसंद करते हैं, क्योंकि उसमें गर्मी लगती है, क्योंकि उस दिन में गर्मी की ज़्यादा होती है, इसलिए हम गरम कपड़े नहीं पहन सकते, जब दिन चोटा होता है, यानि कि जब दिन चोटा होता है, वो दिसंबर महिना या जनवरी महिना, फरवरी महिना होता है, जिसमें हमें ठंड ल यानि कि बरसात की मौसम रेते है और आम बरसात की मौसम में नॉर्मल जो कपड़े पहनते हैं वहीं लेकिन उसके उपर आप रेंको चत्री वैसे सब कुछ चाता लेके जाते हैं क्यों क्योंकि वहाँ पर बरसात की मौसम होती है इसलिए या उसमें हम ज्यादा पतले भी कपड़े नहीं पहनेंगे जो पतले हो हमेरे उसके लिए और दूसरे हम ज्यादा मोटे भी कपड़े नह हो 65 है आप ऐसे कपड़े हर एक मौसम में पहनते ही हैं तो और कपड़े ऐसे होते हैं जो हमें सभी रूतों में पहने जा सकी हम नीचे सराणी दी गए साणी में लिखी गई साख सब्जी का नाम लिखे यानि कि अवलोकन नंबर एक दो और तीन यानि अवलोकन एक में कौन सा था जून महिना दूसरे में था सितामबर महिना और तीसरे मे था डिसंबर महिना इस में कौन-कौन सी सब्चीर हमें मिलती अगर आप जून महिने में यानि की गरबी की मौसम में देखोगे तो आपको भिणी आलू फिर प्याज पिंडी ऐसी सारी सब्जिया हमें जुन के महिने में देखने के लिए मिलती है जबकि सितंबर महिने याने की बरसात की मौसम में हमें मेथी पालक फिर जो पिंडी भी देखने के लिए मिलती है ऐसी सारी चीज़े कंटोला ऐसी सारी चीज़े सब्जिया हमें वह देखने के लिए मिलती है तीसर अवलोकन विस्व Приme लमान साब साख सब्चि का नाम लेकए तीनों सेनों में क्या मिलेगा आलू फिए सब्च 혁म हमिन अलग हर्य एक सिजन में देखने के लिए मिलती है कि हर अक्रोटव अन्षानु में नहों है ऐसी अलग पढ़ने वाली शाख उपजी आ जैसे कि मैंने कहा वोसी साथ से भिनडी या फिर टिंडोडा ऐसी सारी सब्ची है हमें चॉद्धा तर गर्मी की मौसमें देखने के लिए मिलती है जबकि दूसरा उलोकन यानी की सिदंबर वहिंने में हमें मेथी पालक जैसी सब्सक्राइब भाज़ना कुछ अलग से मिलने में मटर और अलू मटर फिर सेम तूर ऐसी सबजिया अलग से मिलती है जो दूसरी दो मौसम में बहुत कम देखने के लिए मिलती है और अब जो सारी रुतुओं में सारी सबजिया मिलती है अगर आप बोलोगे कि सारी सबजिया हर एक मौसम में मिलती है तो देखा होगा अपने कि परिने जाओंगे तो कुछ महेंगी मिलेगी और ऐसा क्यों होता है कि वह हर एक सिजन में मिल रही है उसके कारण है कि कोल स्टोरेज यानि कि विग्णानिक ढंग से वसको बनाने का रत अब खेती में भी इतना डेवलप हो चुका है हमारे देश में कि हमारे हर एक मौसम में हर समय यानि कि हर एक रुतू में आपको हर एक चीज खाने के लिए मिलती है लेकिन वो कम मात्रा में मार्केट में आती होगी आपको मिलेगी भी कम मात्रा में और उसके पवाव भी अधिक होगे ऐसा क्यों होता है और क्यों मिलती है उसके बारे में देखो लिकाए कि आज के आदोनिक यूग में cold storage वेगनानिक धंग से खेती और संसोधित बीच की नई जातियों के उप्यों के कारण अधिक अंशा सब्चिया 12 मैने मिलने लगी है जिसके कारण ठंडी गर्मी और वरसा रुतु के आधर पर सब्चियों के पहचान बताना संबव ही नहीं है पहले की सम आपको हर एक प्रकार की सब्चिया हर एक प्रकार के फल मिल जाते ऐसा क्यूं होता है क्योंकि आज कल हमारे जो टेक्नलोची में है टेकनलोची में इतना सुतार हो चुका है कि इक तो cold storage cold storage यानि की साग सब्चिया उसको ज्यादा समय तक storage करके रख सके एसा एक ठंड़ा व वो चीज़े हमें लंबे समय तक श्टोर करके रख सकते हैं इसलिए उस cold storage जो बड़े बड़े आपको अगर आपने कहीं सुना है या देखा है तो cold storage याने की एक बड़ा सा room होता है जो पूरा ठंडा होता ही जैसे कि हम fridge होते हैं फ्रीज आपने देखा हो फ्रीज में कैसे ठ साख सब्जी या उसके अंदर भीगड़ती निया लंबे समय तक रहती है वैसा ही लेकिन ये बड़े हॉल में बड़े से रूम में बनाया गया cold storage होता है वहां पे ठंडक होती है और इतनी अधिक मात्रा में ठंडक होती है कि साख सब्जी या बगड़े नहीं यानि कि फल दो बीजों को मिलाकर एक नया विजुद्पन करना ऐसे भी बीच का संसरी करण हुआ है संसोधी करण हुआ है जिसके कारण बीच की इतनी उत्पत्ति होती है जो जमीन में यानि कि जो भी जमीन में आप डालोगे लेकिन वह आयक तो अधिक मात्रा में उगा के देगा आपको और उसको किसी भी रुतू के वातावरान के हिसाब से वह नहीं लेकिन वह बीच की में ही इतनी श्रमता होती है कि वह उस नकी करना कि कौन सी रूतों में कौन सा फल या कौन सी सबजी मिलेगी वो बहुती मुस्किल हो चुका है ठंडी के मौसम के बारे में जानेगे यानि कि ठंडी की मौसम में हमें क्या-क्या देखने के लिए मिलता है वो ज़्यादा तर हम देखते हैं कि हमारे देश में तीन प्रकार की रुतुएं हमें देखने के लिए मिलती हैं ठंडी, गर्मी और बर्शा ठंडी की रुतुएं में हम क्या परिवर्तन होता हुआ दिखते हैं और कैसे होती हैं क्या क्या नहीं होता हुआ दिखते हैं तो ठंडी की रुतु में, ठंडी की रुतु में की सरुवात पहले तो कहां से होती है, नवंबर महिने से, नवंबर, डिसंबर, जनवरी और फरवरी, ये चार महिने हमारे देश में ठंडी की मौसम रहती है, ठंडी की मौसम में हम स्वेटर, मफलर, मोजे, दस्ताने, जैसे गरम चीजे पहननाव संद करते हैं और उसके क्यों गरम कपड़ पहनते हैं कि इस अमई ठंडे की मौसम रहते हैं ठंड ज्यादा पढ़ती है उसके साथ साथ हम जैसे सित्रे में बताया गया उससाब से तूप में बैठना पसंद करते हैं फिर दुनी यानि कि यह जो लकडिया जला कर उसका ताप लेते हैं यह सब कुछ करते हैं क्योंकि हमें ठंडे से पचना होता है और ठंडे की रुटों में ज्यादा तर हम चाई कॉफी जैसे गरम पीने प करना पसंद करते हैं जिसके कारण हमारे सरी में स्फृति बनी रहे और थोड़ी सी गर्मी भी बनी रहे यह होता है हमारे ठंडी की मौसम में अब नीचे वाले चित्रा में हम गर्मी की मौसम की सरुवात कहां से होते हैं तो कि मार्च, अप्रिल, माई और जून यह 4 महीने ह हमारे देश में गर्मी रहती है गर्मी के कारण हम क्या करते हैं ज्यादा तर ठंडी चीजे पीना पसंद करते हैं जैसे की ठंडी चीजे खाना और पीना आइस्क्रीम खाना हो ठंडी कोल रिंस पीनी हो बरफ का बोला खाना हो यह सब कुछ हमें गर्मी की मौसम में अच्छ या एसी में ही बैठना पसंद करते हैं ज्यादा तर बाहर दिन के दौरान गुमना पसंद नहीं करते हैं और रात तरी के समय से लोग बहां निकलते हैं ठंडी पवन चलती है रात को थोड़ी तो वास समय पर लोग बहां निकलते ही थोड़ा गुमने जाते हैं वरना कर्मी की मौसम में ज्यादा तर लोग घर पे बैठ कर एसी और पंखे में बैठना और रवही पे रहना पसंद करते हैं और गर्मी से कैसे बचे जाए वसका उपाई करते हैं उसी तरीके से तीसरी रुतू है हमारी वर्सा रुतू वर्सा रुतू में आप जानते हो हम ज्यादा तर क्या पेहनते हैं गर से बाहर निकलना हो तो रेंड कोट पेहनना पड़ता है चाता लेना पड़ता है जिससे हम वर्सा से बच सके वर्सा रुतू वर्सा रुतू की सरुवात का वहां से होती है में बनाकर बयाना पसंद करते हैं फीर पानी का जो घड़ा बड़ा रहता है यानिके जो पानी में ब्रसत का पानी होता है जो अगर गड़े में पड़ा हो तो आप चबा चप करना ज़्यादा पसंद करते हो उसके साथ साथ हम बरसाथ की मौसम में भीगना पसंद करते हैं लेकिन अगर हम ज़्यादा भीगेंगे तो हमें क्या हो सकता है बुखार हो सकता है यह जुखाम यह हासी हो सकती है इसलिए ह हम ध्यान देते हैं आज विबीन प्रकार के प्रदुसणों के प्रभव की कारण वर्यावराण को नुक्सान हुआ है इसके कारण वर्षा रुतु के अतिरिक्त अन्य रुतु में भी बर्षाथ पढ़ने लगी है यह आजकल आपने ज्यादातर होते हुए दिखा होगा कि वर रुतु में वर्षाथ हो जाती है और प्रदुसित होता कैसे है वातावराण तो ज्यादातर हम देखते है कि वाहनों के धुए वाहनों का धुआ हो फिर बड़ी-बड़ी कंपनिया जो डाली गई है तो कंपनियों में से जो धुए के रुप में जो वेश्ट बाहर निकलत होता है तो वह से क्या होता है कि हमारा आसपास का परियावरान प्रदुसित होता है और उसी प्रदूसित होने की कारण कि किसी भी रुप में बर्साथ हो सकती है कि अगे है कि 21 जून को वर्ष का सबसे बड़ा दिन और सबसे चोटी रात होती हैं हम जानते हैं कि हमारी अलग-अलग रुटों में दिन राध अलग-अलग होते हैं लेकिन ऐसा होता है उसमें भी कुछ तारीके दी गई है जैसे कि 21 दून हमारे वर्स का यानि कि पूरे साल का सबसे बड़ा दिन होता है और रात सबसे छोटी होती है उसी तरह से 22 दिसंबर को दिन छोटा होता है यानि कि वर्स का पूरे साल का 22 दिसंबर एक ऐसा दिन है जब दिन बहुत ही छोटा होता है और रात बड़ी होती है उसी तारिके से 20 मार्च और 23 सितम्बर दोनों ऐसी तारिके हैं जब दिन और रात एक समान होते है आगे तिन सवाल दिये गए हैं जैसे कि निस्तिस समय अंतराल में रोगों का अनुपात बढ़ जाता है निस्तिस समय अंतराल यानि कि वह समय होता है ज़्यादा तर बरसात का बरसात के समय में लोगों का बीमार होना ज़्यादा हो जाता है इसा क्यों होता है कि बरसात की मौसमों में हम देखते हैं कि हमारे आसपास यानि कि सड़क के आसपास हो हमारे घर के आसपास हो वहाँ पे गड़े होते हैं और गड़े में बरसात के कारण वहाँ पानी बढ़ जाता है वहाँ पानी का निकाल ना होने के कारण वहाँ पे मच्छर होते हैं और मच्छर के उपत्रों को बढ़ने से हम रोग नहीं सकते और अगर हम समय पे उसको ना रोके तो मर्चर के उपत्रों को बढ़ने के कारण हमें डेंग्यू, मलेरिया, ऐसी भी बुखार हो जाते हैं उसके साथ जुखाम, खासी ऐसा होता है और उसके साथ बरसाथ की मौसम में हमारे नदी नालो में बरसाथ का भी पानी मिल जाता है और वहीं बरसाथ का पानी यानि कि नदी नालो का पानी हमारे घर में नल में पानी पीने के रुप में भी आता है इसके कारण वो पानी दुस में रही रवा मुए रही रह रहा प्रदूसंट वह इसको प्रदूसित बैच कर देता है जैसे उह जमिन तक है थो पूरा पानी में इफ प्रदूसित रहा हीा जो पानी हमें मिलता है पीने के लिए वो पानी की कारण भी आधे रोग होते जैसे की पानी से हमारे दस हो जाना उल्टिया होना पेट खराब हो जाना इस सारी चीजे हमें कब होती है जब पानी खराब होगा तब और पानी खराब कहां से हुआ बरसात की मौसम में जो पानी ह वहारे नदियों में आया वहां से और बरसात का पानी गंदा कहां से हुआ वहीं प्रदूसन के कारान तो इसलिए बरसात की मौसम में बिमारिया जैसे की बुखार हो मलेरिया डेंग्यू वैसा बुखार जो मच्चर से उद्रव होते उसके साथ साथ पानी जन्य रोग यानि की पानी से होने वाले पानी के कारान होने वाले रोगों का भी बढ़ जाता है इसलिए हम कह सकते हैं कि बरसात की रुटों में लोगों का अनुपात बढ़ जाता है अ करीकेट के खलना हैं तो यानि कि बार बारिस हो दिया तो यानि कि बरसात की रुटों में हम कैरांव चैज साइजब सीडी ऐसे खेल खेलना पसंद करते हैं तिसरा सवाल है दिन रात के छोटे बड़े होने के कारण हमारी प्रुथवी है और प्रुथवी कैसे है तो कि हमारी प्रुथवी अपनी दूरी पे चारो और गुमती है जिसके कारण दिन रात होते हैं और हमारी प्रुथवी अपनी दूरी पे गुमन प्रत्वी सुर्यक के सामने होता है प्रत्वी का तब दिन लंबा होता है और रात चोटी होती है उसी तरह से तरीके से यानि कि दिन लंबा होना और रात चोटी होना उसका आर्थ यह है कि गर्मी की मौसम होना और उसी के साथ अगर प्रत्वी का जो भाग सुर्यक के सामने ज दिन चोटा और रात लम्बी होती है यानि कि ठंडी की मौसम उस समय के दोरान रहती है इस तरह से हम कहे सकते है कि प्रुथवी का गती करना यानि कि पुरुथवी का घुमना और प्रुथवी का अपने धुरी पए गुमना इन दोनों काराणों की वज़़ से दिन राध सुद्य बड़े होने का कारण भी हमारी पृत्वी का अपने गती के आधार पर गुमने का कारण है यानि कि पृत्वी अपने गती Move watch by के इसाव से this तरा से सुदिय के आसपास गुम ही से अरहे बड़े चुझे लिए यानगी हमारी दुतु में भी परिवतन हमें होता हुआ दिखाई देता है इसी के साथ यहाँ पे हमारा चैप्टर नमबर 10 समाप्त होता है अब हम आगे के वीडियो में चैप्टर नमबर 11 के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे तब तक इस वीडियो को शेर जरूर करिए लाइक और शेर जरूर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब जरू करें जिससे हमारी चैनल पर आने वाले सबी वीडियो आपको आसानी से मेच सकें ठैंक यूँ